एक जुलाई से प्लास्टिक के ग्लास व चम्मच के साथ ही कैरी बैग भी नहीं चलेगा। सार्वजनिक स्थानों पर प्लास्टिक के ग्लास व चम्मच के इस्तेमाल पर पाबंदी होगी। यह निर्णय जिला स्तरीय कृति दल की बैठक में यह निर्णय हुआ है। आइए देखते हैं। एक जुलाई से प्लास्टिक के ग्लास व चम्मच के साथ ही कैरी बैग भी नहीं चलेगा। सार्वजनिक स्थानों पर प्लास्टिक के ग्लास व चम्मच के इस्तेमाल पर पाबंदी होगी। प्रशासन की तरफ से इस बारे में सख्त कार्रवाई की जाएगी। जिला स्तरीय कृति दल की बैठक में यह निर्णय हुआ है। सिंगल यूज प्लास्टिक निर्मूलन का काम मिशन मोड पर करके प्लास्टिक का इस्तेमाल करने पर सख्त कार्रवाई होगी। जिलाधीश कार्यालय में छत्रपति सभागृह में निवासी उपजिलाधीश विजया बनकर की अध्यक्षता में शनिवार को हुई बैठक में महाराष्ट्र प्रदूषण नियंत्रण मंडल के उपप्रादेशिक अधिकारी अनंत काटोले व विविध विभागों के विभाग प्रमुख खास तौर पर मौजूद थे। इसी बैठक में जनजागृति के ऊपर में जोर दिया गया। उपजिलाधीश बनकर ने कहा कि सिंगल यूज प्लास्टिक उत्पादन व वस्तुओं के निर्मूलन के लिए एजेंसियों को आगे आना होगा। इसके इस्तेमाल से होने वाले दुष्परिणाम के बारे में जनजागृति करनी होगी। प्रतिबंधित प्लास्टिक का उपयोग नहीं करने के बारे में जनता से आह्वान किया गया। प्लास्टिक के कैरी बैग के बजाय कपड़े व कागज की थैलियों का उपयोग करना चाहिए। प्लास्टिक की थैली व कैरी बैग देने के लिए दुकानदारों के साथ जिद न करें। प्रदूषण नियंत्रण मंडल के उप प्रादेशिक अधिकारी अनंत काटोले ने सिंगल यूज प्लास्टिक निर्मूलन के उपायों की जानकारी दी। जनजागृति करने के लिए विस्तृत प्रारूप तैयार किया जाएगा। दर्शकों, यदि प्लास्टिक बंद हो जाता है तो इसका सीधा असर शादी समारोह पर दिख सकता है। शादी समारोह या सार्वजनिक कार्यक्रमों में भोजन में कई तरह के मेनू होते हैं और इसके लिए प्लास्टिक के चम्मचों का बड़े पैमाने पर इस्तेमाल होता है। दाल चावल खाने के लिए तो स्टील के चम्मच का उपयोग होता है, लेकिन दही बड़ा, गुलाब जामुन, रसमलाई, रसगुल्ला आदि मिष्टान्न खाने के लिए लोग प्लास्टिक के चम्मचों का उपयोग करते हैं। जुलाई से बैन लगने की स्थिति में शादी समारोह या सार्वजनिक कार्यक्रमों में इसका सीधा असर पड़ेगा। प्लास्टिक ग्लास की जगह कागज के ग्लास का विकल्प मौजूद है, लेकिन प्लास्टिक के चम्मचों के लिए फिलहाल विकल्प उपलब्ध नहीं है। कलेक्टर ऑफिस से कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ संजय मीरे, BCN news nagpur.